ओम शांति। बाबा ने हम सभी को संपूर्ण ज्ञान दिया। ज्ञान देकर हमारी चिंताएँ हर ली, जो हम ज़्यादा सोचते थे। बात बात में चिंतित और परेशान होते थे, उससे हमें मुक्त कर दिया। ज्ञानी आत्माओं का चित्त शांत हो जाता है, क्योंकि संपूर्ण ज्ञान मिल गया, कर्मों की गति का ज्ञान मिल गया, हर एक के भाग्य का ज्ञान मिल गया, ड्रामा के सारे रहस्यों को जान लिया। इसलिए मन चिंतित और परेशान नहीं होता है। हर बात को सहज लेते हैं। निर्भय कर दिया बाबा ने। बाबा हमारे साथ है। ये बहुत बड़ी कॉन्शियसनेस दे दी। संसार में लोग अपने को असहाय, अकेला महसूस करते हैं, भयभीत रहते हैं, क्या होगा, कैसे होगा, ये न हो जाए, वो न हो जाए। इन चिंताओं में जीवन जीते हैं और हमें एक बहुत बड़ा सहारा मिल गया भगवान का। मैं हूं ना, ये शब्द कानों में गूंजने लगे तो सचमुच बादशाह बनकर इस कांटों के जंगल में जीवन व्यतीत करें। शेर बन जाएं। शेर कांटों के जंगल में, दुनिया में, अपने पूरे एरिया में अकेला रहता है। वो उसकी अपनी दुनिया होती है। हमें बाबा ने निर्भीक, बहुत शक्तिशाली मास्टर, सर्वशक्तिवान बना दिया है। बहुत बड़ी चीज हुई, इसलिए बेफिक्र बादशाह कर दिया। और सारी चिंताएँ मनुष्य को मैं और मेरे की होती हैं। सारी निगेटिविटीज का आधार यही है। बाबा ने हमें ऐसी रोशनी दी कि समर्पित भाव अपनाओ, समर्पित हो जाओ। और ये समर्पणता सबसे गहरा विषय है, सब कुछ तेरा। तो बाबा ने बिल्कुल स्पष्ट शब्द बोल दिए, मेरे को तेरे में बदलो, फिकर बाप को दे दो, फखुर ले लो और बन जाओ बेफिक्र बादशाह। ये सब सदैव हमें याद रखने चाहिए, मेरे को तेरे में बदलो, मैं और मेरा। यही तो भारी करते हैं ना मनुष्य को। मेरे बच्चे पढ़ नहीं रहे, मेरे बच्चों की शादी करानी है, पैसा नहीं है, रिश्ते हो नहीं रहे, परिवार का बोझ ज़्यादा है, ज़िम्मेदारी है, धन की कमी है, ये सब चीज़ें मनुष्य को चिंताओं में लाती हैं। लेकिन जिन्होंने बाबा को जान लिया है, जो उसके समीप हो गए हैं, जो उसकी आज्ञाओं पर चल रहे हैं, जिन्होंने उसके प्यार को जीत लिया है, जिन्होंने उसके लिए अपनी कुर्बानी कर दी है, जो उसके कार्य को सफल करने के लिए अपना सर्वस्व न्यौछावर कर देते हैं, उन पर वो कुर्बान रहता है। उनकी चिंताएँ वो सब भर लेता है। बस वो एक बार कहेंगे, ये सब कुछ तुम संभालो, और वो संभालने लगता है। हमें इसका अनुभव करना है, तब हम निश्चिंत बेफिक्र बादशाह हो सकेंगे। नहीं तो ये संसार तो चिंताओं का संसार है, इसमें बहुत चिंताएँ हैं, कदम कदम पर मनुष्य को परेशानियां हैं। एंड आ गया, एकदम एंड। तो विकारों का, चिंताओं का, डर का, इन सब का भी एंड आ रहा है। हम इनको विदाई देंगे अब सब। एंड से पहले ये अपने शिखर पर हैं, चोटी पर पहुंच गए हैं, एक्सट्रीम में पहुंच गए हैं। तो हम ईश्वरीय ज्ञान की शक्ति अपने अंदर बढ़ाते चलें, स्वमान की शक्ति को बढ़ाते चलें, बाबा को ठीक से पहचानते चलें। ये सब होगा योग युक्त रहने से। तो हमें समझ में आता जाएगा कि वो हमारी कितनी केयर करता है। देकर देखें उसे सारे बोझ, चिंताएं, और अनुभव करते चलें वो क्या करता है। तो आओ हम सभी बेफिक्र बादशाह बनकर, निर्भय होकर, निश्चिंत होकर इस संसार में विचरण करें और संसार को सिखाएं कि ऐसा जीवन भी जिया जा सकता है। ओम शांति।